Hello everyone, welcome back to my channel. Pigmentation एक ऐसी समस्या है जो कि कभी भी किसी को हो सकती है। इस प्रॉब्लम की वजह से हमारा चेहरा अनइवन टोन का हो जाता है, स्किन पे जगह जगह पैचेस बन जाते हैं और बहुत ज्यादा जब हम अपनी स्किन की केयर नहीं करते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम हमारे साथ आ जाती है। तो अगर आपको भी इस तरह से अपने चेहरे पर, अपनी स्किन पर कहीं पे भी पैचेस हैं, कम भी हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। कुछ लोगों को ये पैचेस बहुत ज्यादा होते हैं, कुछ लोगों को बहुत स्लाइटली होते हैं। कई सारे रीजंस हैं इस प्रॉब्लम के होने के पीछे। हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है, धूप हो सकती है और साथ में एजिंग भी हो सकती है। तो रीजन कुछ भी हो, एज कुछ भी हो, अगर आप भी pigmentation से जूझ रहे हैं, आपकी स्किन भी अनइवन टोन है, तो आज का रेमेडी मैं आपके लिए लेकर आई हूं। बहुत ही आसान है, सिर्फ तीन चीजों की आपको जरूरत है, आपके घर में हमेशा होती है। तो चलिए देखते हैं इसको बनाना कैसे है। सबसे पहले आप लीजिए दही। एक से दो चम्मच आपको दही लेना है। दही में होता है लैक्टिक एसिड और ये दाग धब्बे हटाने का बहुत अच्छा काम करता है। दही एक प्रीबायोटिक की तरह काम करता है जब हम अब इसको इसकी स्किन पे लगा लेते हैं और इससे हमारी स्किन ना सिर्फ निखरती है, क्लियर होती है, बल्कि जवान भी बनती है। साथ में मैं इसमें ऐड करूंगी आधा चम्मच शहद यानी हनी। आप हनी जरूर ऐड करें, हर मौसम में हम हनी को लगा सकते हैं। हनी की प्रॉपर्टीज भी मेडिकल प्रॉपर्टीज होती हैं और चेहरे से दाग धब्बे हटाती है, एजिंग को ठीक करती है। जिन लोगों को धूप की वजह से चेहरे पे बहुत ज्यादा सन स्पॉट्स हो गए हैं, टैनिंग हो गई है, अनइवन स्किन टोन हो गया है, उनके लिए बहुत अच्छा है। साथ में मैं डालूंगी एक चम्मच के करीब ही नींबू का रस। अगर आपको नींबू का रस किसी रीजन की वजह से अपने स्किन पे सूट ना करता हो तो आप उसकी जगह एक आलू का कद्दूकस करके रस निकाल के वो डाल लीजिए। अच्छे से मिक्स कीजिए इन तीनों चीजों को और आपका एक ये बढ़िया सा पावर पैक रेमेडी रेडी है। ये देखने में बहुत आसान है रेमेडी, लेकिन अगर आप इसको डेली अप्लाई करते हो अपनी चेहरे पे तो सात से दस दिन के अंदर अंदर आपके जो चेहरे पे दाग धब्बे बन चुके हैं वो बहुत हद तक रिड्यूस हो सकते हैं। अगर आप डेली अप्लाई नहीं करना चाहते हो या आप टाइम की शॉर्टेज की वजह से ये चाहते हो कि आपको कुछ डेली अप्लाई ना करना पड़े तो आप इसको हफ्ते में तीन से चार बार भी अप्लाई कर सकते हो। इस रेमेडी को आप मेल हो या फीमेल हो अप्लाई कर सकते हो। बहुत ज्यादा आपका धूप में रहने का काम है तब इसे आप जरूर लगाएं, कहीं आप धूप से बाहर से आते हैं तब इसे जरूर लगाएं। और एक चीज, जब भी आप धूप में जाते हैं सनस्क्रीन लोशन का यूज जरूर किया करें। सनस्क्रीन यूज ना करने की वजह से भी हमारे चेहरे पे पैची स्किन हो जाती है, pigmentation हो जाता है, जो कि बहुत टाइम लेता है रिमूव होने में। हमारे स्किन के ऊपर एक डेड सेल का लेयर बन जाता है जिसको हटाना बहुत जरूरी हो जाता है।
तो इस तरह से आप अपने चेहरे पर कॉटन पैड की हेल्प से इस पूरे मिक्सचर को अप्लाई करो। दिन के किसी भी टाइम आप इसको अप्लाई कर सकते हो, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि किस टाइम अप्लाई करना है। कभी भी आप इसको अप्लाई करो साफ सुथरे चेहरे पर। इसको आप एटलीस्ट आधा घंटा अपने चेहरे पर जरूर लगा रहने दो, जिससे कि आपकी स्किन में ये तीनों चीजों की गुडनेस पूरी तरह से पेनिट्रेट हो जाए। उसके बाद जब आप आधा घंटा हो जाए तो आप नॉर्मल पानी से चेहरे को वॉश कर सकते हो। नेक में अगर आपको बहुत ज्यादा ये प्रॉब्लम है तब आप कर सकते हो। आर्म्स वगैरह में जिन लोगों को बहुत प्रॉब्लम है, हाथों में हो जाती है, तब भी आप इसको कर सकते हो। देखो आधे घंटे के अंदर अंदर आप देखोगे कि चेहरा बहुत ज्यादा स्टिकी होने लगेगा, दही पूरी तरह से सूखने लगेगा और हनी की वजह से स्टिकीनेस आएगी। बस अब आप चेहरे को थोड़ा सा रब कर लो, आप हल्के हाथ से थोड़ा सा मसाज कर लो इस पूरे मिक्सचर को और इसको आप नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हो। एक बात और, अगर आपका ऑयली स्किन है तब भी आप इस रेमेडी को यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई भी स्किन टाइप है, मैं श्योरली कह रही हूं कि अगर आप सात से दस दिन तक लगातार इस रेमेडी को यूज कर लेते हो ना, आपकी स्किन पे आएगा एक नया निखार, एक नया ग्लो। आपकी स्किन में जो पैचेस हो गए हैं, जो स्किन पे स्पॉट्स बन गए हैं, डलनेस हो रही है, वो तो रिमूव होगी होगी, आपकी स्किन होगी बेहद टाइट। जिन लोगों को भी माउथ के आसपास बहुत ज्यादा डार्क पैचेस हो जाते हैं, लिप्स के कॉर्नर डार्क हो जाते हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आपकी स्किन लटक रही है तब भी बहुत अच्छा है। और अगर आपके लिप्स के आसपास की फाइन लाइंस बन रही हैं या फिर लाफ लाइन दिखती है तब भी बहुत अच्छा है। इस रेमेडी को, आसान सी रेमेडी को आप बनाकर एक दिन के लिए या दो दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हो फ्रिज में और उसके बाद चेहरे पे अप्लाई कर सकते हो। आसान रेमेडी है, चेहरे पे अच्छा रिजल्ट देगी बिना किसी हार्मफुल इफेक्ट के। तो अगर आप भी अपने चेहरे को इवन टोन करना चाहते हो, इस तरह से पैची स्किन से आजादी चाहते हो, दाग धब्बों से आजादी चाहते हो, तो थोड़ा सा अपनी डेली रूटीन में इस तरह की रेमेडीज यूज कीजिए, जिससे कि आपकी स्किन होगी ब्राइटन, ग्लोइंग और बहुत ही हेल्दी। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आया है, आसान सी रेमेडी अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।